अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
डॉक्टर संजीव कुमार जी गोधा के प्रवचन प्रसारण का लाभ प्राप्त कर ज्ञानदान में सहभागी बने। एक दिन की नौ हजार अथवा तीन हजार के तीन प्रायोजक मिलकर भी ज्ञानदान स्वरूप प्रदान करने पर लाखों लोगों द्वारा प्रवचन सुना जाता है। अर्थात एक रुपए की अल्प राशि में दस भाई बहन प्रवचन का लाभ लेते हैं और प्रायोजक परिवार का उस दिन प्रवचन के आरंभ व अंत में रंगीन चित्र व सभी के नाम का उल्लेख किया जाता है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं
मातुश्री पतासी देवी।
श्री प्रदीप जी चौधरी, श्रीमती कुसुम जी चौधरी, श्री तिलक जी, श्रीमती श्वेता, श्री अरिहंत जी, श्रीमती दिव्या, अस्मि, उपशम, क्षायिक, श्रद्धान, सहज एवं समस्त चौधरी परिवार, किशनगढ़, राजस्थान।
समं समस्तेरनन्तपर्यायै दर्पणतलैव सकला प्रतिफलति पदार्थमालिका यत्र। परमागमस्य बीजं निषिद्धजात्यन्धसिन्दुर्विधानं सकलनयविलसितानां विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तम्। विरोधमथनं नमाम्यनेकान्तम्। पुरुषार्थ सिद्धि उपाय नामक यह ग्रंथ है। अमृत चंद्राचार्य देव की यह सुंदर रचना और यहाँ चर्चा बंध के संदर्भ में चल रही थी। 115 नंबर का यह श्लोक था, 215 नंबर का, जिस श्लोक के अंतर्गत यह बात कही गई कि कर्म का बंध कैसे होता है। पिछला प्रकरण इस तरह का चल रहा था, रत्नत्रय से बंध नहीं है, राग से बंध है। अब ये बंध किस प्रकार से होता है, इसी प्रकरण को बतलाते हुए चार प्रकार का बंधन कह दिया और चार प्रकार का बंधन बतला करके साथ में यह भी कह दिया कि ये जो चार प्रकार का बंधन है, इसमें प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, ये दो प्रकार के बंध तो होते हैं योग से, और स्थिति और अनुभाग बंध, ये दो प्रकार के बंध होते हैं कषाय से। तो प्रकृति प्रदेश बंध, स्थिति और अनुभाग बंध, ये दो दो कर्मों के जोड़े हो गए और कारण निकल कर के सामने आए दो, जिनमें एक का कारण था योग और दूसरा कारण था कषाय। इसका मतलब योग और कषाय के कारण ही वास्तव में कर्म का बंध होता है। तो जिन जीवों को कर्म का बंध नहीं करना हो वे कषायें नहीं करें, ऐसा टोडरमल जी साहब का वाक्य था। पंडित जी साहब का ये कहना था कि जिन जीवों को कषाय, जिन जीवों को बंधन नहीं करना हो वे कषायें नहीं करें। कितनी समझदारी का सा वाक्य दिखाई देता है। सुनने और बोलने में तो बहुत सरल सा लगता है, लेकिन कैसे हो आत्मज्ञान के बिना और आत्मानुभूति के बिना सच में इन कषायों पर विजय प्राप्त नहीं की जा सकती है। कषायों पर विजय प्राप्त करने का उपाय कषायों से हटकर अपने आत्मा की तरफ देखना है, अकषायी स्वभाव को देखना है, उससे ही कषायों पर विजय प्राप्त होती है। कल जो यहाँ चार प्रकार के बंध की चर्चा को प्रारंभ किया था, प्रारंभ करने के उपरांत हमने चारों प्रकार के बंध का स्वरूप भी बता दिया था। उम्मीद करता हूँ मोटा मोटा तो इतना आपको ख्याल में होना ही चाहिए, क्या होता है प्रकृति बंध, क्या है प्रदेश बंध, क्या है स्थिति और अनुभाग बंध। थोड़ी सी दो मिनट चर्चा करने के उपरांत फिर यहाँ जो इन्होंने प्रकृति बंध के अंतर्गत ज्ञानावरणादि का स्वरूप बतलाया है उसे पढ़ना है हमारे को। देखिए प्रकृति बंध क्या होता है। पहले प्रदेश की बात करो। आत्मा के प्रदेश, प्रदेश शब्द का प्रयोग क्षेत्र के अर्थ में किया जाता है। प्रदेश शब्द का प्रयोग एरिया के अर्थ में किया जाता है। प्रदेश शब्द का प्रयोग ये कौन से एरिया में है इस अर्थ में करते हैं, है ना। कि साहब आप कौन से प्रदेश में रहते हो उमाकांत जी? कि साहब हम तो महाराष्ट्र में रहते हैं, हैं? कि हम तो कर्नाटक में रहते हैं, हम तो राजस्थान में रहते हैं। तो ये है क्षेत्र, ये है प्रदेश। ऐसे ही आत्मा का अपना एरिया है। तो जो आत्मा का एरिया है वो कहलाता है आत्मा का प्रदेश। जैसे आत्मा के प्रदेश हैं, इसी तरह से पुद्गल के भी प्रदेश होते हैं। माने पुद्गल के परमाणुओं का अपना रहने का एरिया होता है।
इसी तरह से जो दुनिया में और द्रव्य हैं, जिन्हें धर्म द्रव्य कहा, अधर्मास्ति काय कहा, आकाशास्ति काय कहा, कालाणु कहा, ये सब के प्रदेश हैं। कालाणु यद्यपि एक प्रदेशी होता है, इसलिए कभी-कभी उसको अप्रदेशी भी कह देते हैं, बहुप्रदेशी न होने के कारण, इसलिए वो अनस्तिकाय कहलाता है। अभी सिर्फ इतनी बात हमें समझनी है कि प्रत्येक द्रव्य के, प्रत्येक पदार्थ के रहने का अपना अपना एरिया है खुद का। हर द्रव्य का खुद का एरिया है और वो उसका प्रदेश कहलाता। तो कर्म प्रदेश है, कर्म परमाणु बोले कर्मों के भी प्रदेश हैं और आत्मा के प्रदेश। अब दो तरह के प्रदेश हो गए, कर्म के प्रदेश और आत्मा के प्रदेश। और यहां शब्द दिया है प्रदेश बंध। तो क्या करें बोलो, इस प्रदेश बंध का मतलब? बोले दोनों के प्रदेश गए थे और प्रदेशों का परस्पर में बंध, ये प्रदेश बंध है। समझाने के लिए कह रहा हूं बात, अभी इसमें प्रकरण आएगा, आगे चल करके कल करेंगे अपन चर्चा, तो उन बातों को और विशेष रूप से देखेंगे जब आएगी चर्चा। प्रदेशों की गिनती भी कहते हैं, असंख्याती हैं वो तो, ठीक है ना, अन-, अनंत है, अनंत अनंत कर्म परमाणु प्रति समय बंध रहे हैं और अनंत कर्म परमाणु ही प्रति समय छूट रहे हैं। असंख्यात लोक प्रमा-, प्रमाण प्रकार बनते हैं और परमाणुओं की संख्या वो अनंत है, ऐसा तो अनंत बनते हैं। तो आत्मा के प्रदेश और अनंत कर्म परमाणु, इनका बंधन, ये प्रदेश बंधन हो गया, समझाने की दृष्टि से बात कर रहा हूं। अब बोले ये प्रदेश के बाद में एक है प्रकृति। प्रकृति शब्द का अर्थ होता है स्वभाव। ये क्या होता है? प्रकृति माने स्वभाव है। जैसे ज्ञानावरण कर्म की अलग प्रकृति है, उनका नेचर अलग प्रकार का है। दर्शनावरण कर्म का नेचर अलग प्रकार का है। इसी तरह से मोहनीय, अंतराय, वेदनीय, आयु, नाम, गोत्र, ये जितने कर्म कहे हैं, इन समस्त कर्मों का नेचर अलग-अलग प्रकार का है। नेचर माने होता है प्रकृति, नेचर है ना, सबका अपना अपना स्वभाव है। अभी ये कह रहे हैं जैसे ज्ञानावरणी कर्म है तो उसका स्वभाव है ज्ञान को ढकना। दर्शनावरण बोले दर्शन के ऊपर आवरण है ना। इस तरह से सबके अपने अपने स्वभाव होते हैं। गुड़ का स्वभाव मीठा होता है, मिश्री का स्वभाव मीठा होता है, मिर्च का स्वभाव तीखा होता है, नमक का स्वभाव खारा होता है। जिसका जैसा स्वभाव होता है वो वैसा कार्य करता हुआ दिखाई देता है।
अब चर्चा चल रही है यहाँ इन स्वभावों के संदर्भ में, माने प्रकृति के संदर्भ में। तो हमने कहा जो कर्म परमाणु आत्मा से चिपके थे, माने जिन्हें हमने प्रदेश बंध कहा था, अब वो प्रदेश ऑटोमेटिक अपने अपने स्वभाव के हिसाब से उनके ग्रुप में कन्वर्ट है। मान लो कोई ज्ञानावरणी के ग्रुप में कुछ परमाणु ज्ञानावरणी के हैं, कुछ दर्शनावरणी के हैं, कुछ मोहनी के, सब अलग अलग ऑटोमेटिकली उनके परमाणु जो हैं बट गए। ये है प्रकृति बंध। प्रदेश, प्रदेश ऐसा ऐसा समझो, प्रदेश ग्रुप है ये, प्रदेश जुड़ जाना। अब प्रदेशों के साथ में अब है प्रकृति। बोले प्रकृतियां क्या हैं? बोले ये ज्ञानावरणी की, ज्ञानावरणी के साथ में दर्शनावरणी की, दर्शनावरणी के साथ में मोहनी की, मोहनी के साथ में अंतराय, अंतराय, अंत, वेदनी, ये सब ये अलग अलग ये प्रकृति, प्रकृतियां, ये प्रकृति बंध है। कितने टाइम पीरियड के लिए, क्या कितने टाइम पीरियड के लिए बंधेगी? तो वो है उसकी स्थिति। स्थिति माने टाइम पीरियड, और कैसा फल देंगी इसका नाम है अनुभाग। फल किस तरह का मिलेगा वो अनुभाग बंध कहलाता है। अनुभाग माने होता है रस। आप जानते हैं हमारे जैन साहित्य में, जैन आगमों में एक षटखंडागम नाम का ग्रंथ है, महान ग्रंथ, प्रथम श्रुत स्कंद कहते हैं। श्रुत पंचमी के दिन लिख करके पूर्ण हुआ था। उस षटखंडागम के छह खंड हैं, नाम ही उसका है षट खंड आगम। छह खंड हैं जिस आगम के, उसका नाम है षटखंड आगम। तो बोले ये कहते हैं उन छह में से पांच तो बहुत शॉर्ट शॉर्ट में है, जो छठा खंड है उस छठे खंड का नाम है महाबंध, भूतबली आचार्य का लिखा हुआ। क्या नाम है उसका? नाम महाबंध। क्या नाम है? महाबंध। पता है सात भाग हैं उसके मोटे मोटे। मैं कितने मोटे मोटे बताऊं आपको। आपने यदि मोटे मोटे ग्रंथ देखे हैं, समय सार देखा है आपने इतना मोटा, मोक्ष शास्त्र देखा है इतना मोटा है, सात सात सौ पेज के एक एक भाग, ऐसे सात भाग हैं। किसके? सबसे पहले इनका प्रकाशन विदिशा से हुआ था, है? महाबंध के सात भाग हैं, अंकलेश्वर में लिखा गया, पूर्ण हुआ, सात भाग हैं। आपको जानकर के आश्चर्य होगा, उन सात भागों में यदि किसी का वर्णन है तो वो है प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, स्थिति बंध और अनुभाग बंध। चैप्टर क्लोज, बस। अब, अब आप सोचिए जरा क्या है ये।
सात भागों में किसका वर्णन है इतने मोटे मोटे ग्रंथों में? महाबंध नाम है उसका, छठा खंड है षटखंडागम का। सात मोटी मोटी पुस्तकों में बोले प्रकृति, प्रदेश, स्थिति, अनुभाग, ये चार प्रकार के बंधों की ही चर्चाएँ हैं विस्तार से। क्या बनता है, कैसे बनता है, क्या होता है, क्या किस तरह का बंधन, कितने कितने क्या क्या स्वरूप उनका, बहुत बहुत विस्तार से बोलो। इसका मतलब ये जो प्रकरण हम यहाँ पढ़ रहे हैं, ये प्रकरण कोई साधारण नहीं है, ये कोई अपूर्व बातें हैं, ये भगवान की दिव्य ध्वनि से चली आई हुई बातें हैं। ये बातें साधारण छद्मस्थ जीव के पकड़ में आवे ऐसी नहीं है, लेकिन समझ में आवे ऐसी तो है। कर्मों को साधारण जीव पकड़ तो नहीं सकता, लेकिन अनुमान तो लगा ही सकता है। तो ये चार प्रकार के बंध जिनका संक्षिप्त स्वरूप हमने देखा, उनमें से पहले का नाम है प्रकृति बंध। इस प्रकृति बंध की चर्चा यहां प्रारंभ कर रहे हैं। देखिए, प्रकृति नाम स्वभाव का है। पेज नंबर खोलिए आप 259, दो सौ उनसठ नंबर का पेज है नई वाली हमारी पुस्तकों में, पुरानी में और गुजराती में अलग-अलग पेज नंबर हैं, तो देख लेना आप अभी स्क्रीन पर। तो बंध चार प्रकार का है, ये तो हो गया प्रकृति बंध की बात कर रहे हैं पहले नंबर वाला। प्रकृति नाम स्वभाव का है। कर्मों की मूल प्रकृति आठ और उत्तर प्रकृति 148 है। लो गजब हो गया। मूल प्रकृतियां तो आठ हैं कर्म की, फिर उनके सब डिवीजन है अंदर ही अंदर। जैसे ज्ञानावरणी कर्म ये मूल है, फिर दर्शनावरणी ये दूसरे नंबर पर है, फिर मोहनीय, अंतराय, वेदनीय, आयु, नाम, गोत्र, ये सब अलग-अलग आठ हो गए मूल। अब ज्ञानावरणी के और सब डिवीजन करो तो आठ और हैं ज्ञानावरणी के, आठ हैं ज्ञानावरणी कर्म के भेद। फिर दर्शनावरणी नहीं, ज्ञानावरणी के पांच, ज्ञानावरणी के पांच, ज्ञानोपयोग के आठ भेद हैं, ज्ञानावरणी कर्म के तो पांच हैं। मति ज्ञानावरण, श्रुत ज्ञानावरण, अवधि मने पर ये केवल ज्ञानावरण, तो ज्ञानावरण कर्म के पांच। दर्शनावरण कर्म के नौ, नौ भेद हैं। फिर मोहनीय कर्म के, पहले वेदनीय नाम दिया है इसमें, वेदनीय के दो और मोहनीय के अट्ठाईस।
आयु कर्म के चार, नाम कर्म के 93 और गोत्र कर्म के दो और अंतराय कर्म के पांच। तो इस तरह से कुल 148 इनकी उत्तर प्रकृतियां हैं। ये सब काफ़ी सब लोगों को मैं समझता हूँ 80-90% लोग अपनी सभा में जो हैं सबको ये सारी बातें पता होगी और होनी भी चाहिए। मोटी मोटी बातें हमें पता तो होना चाहिए किन पर विजय प्राप्त करनी है, हमें पता तो होना चाहिए मुक्त किससे होना है, मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो किससे मुक्त होना है। बोले ये सब कर्म प्रकृतियां हैं। अरे आठ कर्म हो चाहे आठों कर्मों की 148 प्रकृतियां हों, मेरा कुछ बिगाड़ने में समर्थ नहीं है, ऐसा ज्ञानी जीव विचार करता है। ज्ञानी निरंतर इस बात का विचार करता है कि ओहो ये कर्म प्रकृतियां, इन्होंने आज तक मेरा अनादिकाल से कुछ नहीं बिगाड़ा है और भविष्य में बिगाड़ने में समर्थ हो नहीं सकती है, क्योंकि ये सब जड़ हैं। कर्म बलवान है कि आत्मा बलवान है? बलवान तो आत्मा है, कर्मों की बलवत्ता मत समझना। लेकिन निमित्त नैमित्तिक संबंध अत्यंत घने दिखाई देते हैं। कर्म के उदयजन्य परिस्थितियों की चर्चा फिलहाल हम यहाँ कर रहे हैं। 259 पेज, पहला कर्म ज्ञानावरण कर्म का स्वभाव पर्दे के समान है। अभी दस लक्षण पर्व में चलाया था, दिगंबर जैन महासमिति का राष्ट्रीय स्तर पर आयोजन था, ऑनलाइन चला था। आप लोगों ने सबने सुने होंगे, मैं दावे के साथ कह सकता हूं लगभग सब लोगों ने सुने होंगे, हजारों हजारों लोगों ने सुने हैं वो सब प्रवचन, तो आप लोगों ने तो सबने सुने ही होंगे। ज्ञानावरण क्या है? ज्ञानावरण चित्र दिखाए थे हमने स्क्रीन पर, ज्ञान आवरण, क्या ज्ञान के ऊपर आवरण, वो ज्ञानावरण नाम का कर्म है। अच्छा, पर्दा, जैसे किसी रखी हुई मूर्ति के ऊपर पर्दा डाल दिया जाए। देखो ये पढ़, यहीं से पढ़ लेता हूं, इसमें भी लिखा है यही सब बातें। जैसे जिस वस्तु के ऊपर पर्दा ढका हो, वह पर्दा उस वस्तु का ज्ञान नहीं होने में कारण है, है? अब पता नहीं लगता है हमारे को, वो मूर्ति रखी हुई है, मूर्ति के ऊपर पर्दा रखा हुआ है, पर्दा डाला हुआ है, तो यदि पर्दा डाला हुआ है तो हमें पता नहीं लगता है ना अंदर क्या है, वो मूर्ति दिखाई नहीं देती है हमारे को। इसी तरह से हमारे अंदर में ज्ञान है और ज्ञान के ऊपर एक आवरण है। उस आवरण का नाम क्या है? ज्ञान पर जो आवरण है उसका नाम है ज्ञानावरण। वो ज्ञानावरण कर्म ज्ञान को होने नहीं देता। क्या ज्ञान को होने नहीं देता, इसका मतलब ज्ञान नहीं हो पा रहा है। इसमें यदि किसी का रोल दिखाई देता है तो वो रोल है ज्ञानावरणी कर्म का। बहुत से लोगों को शिकायत होती है, मुझे याद नहीं होता, मुझे समझ में नहीं आता, मुझे दिखता ये नहीं होता, मैं भूल जाता हूं पंडित जी, मैंने बहुत याद किया फिर भी समय पर भूल गया। बोलो ये क्या है, ये ये क्या कहना चाह रहे हो आप? मैं भूल गया, मैं भूल गया, मुझे याद नहीं रहा है, बाजार गए क्या काम से आया था याद ही नहीं है। व्यक्ति अपना नाम भूल जाते हैं, याददाश्त चले जाती है, अरे न मालूम कितनी कितनी तरह की परिस्थितियां बनती है इस ज्ञानावरणी कर्म के उदय में। क्या जब इस ज्ञानावरणी कर्म का तीव्र उदय होता है तब इसके माध्यम से क्या क्या अनर्थ नहीं होते हैं। ये ज्ञानावरणी कर्म की बात है भाई साहब, ये अनर्थ कर बैठता है ज्ञानावरणी कर्म, जान नहीं पाता है, समझ नहीं पाता है, विचार शक्ति से ये शून्य हो जाता है, विचार नहीं कर पा रहा है। ये पर्दा है ज्ञान का आवरण, आवरण जितना मोटा होता है ज्ञान में उतनी बाधा आती है, आवरण जितना पतला होता है उतना इस ज्ञान में आने लगता है। लाइट जल रही है, पर्दा लगाए, पता लग रहा है कि नहीं कि लाइट जल रही है, लगता है पता। इसके लिए कई बार सूर्य के ऊपर आने वाले बादलों का भी एग्जाम्पल देते हैं। क्या ज्ञानावरणी कर्म के संदर्भ में पर्दे का एग्जाम्पल है, गोमटसार का उदाहरण है। गोमटसार के अंदर स्पष्ट रूप से इसके लिए पर्दे का उदाहरण दिया है। आठों कर्मों के लिए आठ उदाहरण मिलेंगे, सब एक एक पढ़ते चलेंगे अभी अपन यहाँ। तो अभी एक होता है ज्ञानावरण कर्म का उदय और दूसरा होता है क्षयोपशम। अब तो सुन सुन करके पक्के हो गए होंगे हमारे सब श्रोता। एक होता है उदय और एक होता है क्षयोपशम। उदय अपना काम करता है और क्षयोपशम भी उसी ज्ञानावरणी कर्म में होने के कारण वो उघाड़ दिखाई देता है। तो अभी जितना मोटा पर्दा डला हुआ है, क्या जितना मोटा पर्दा लगा हुआ है उतना उसकी जो रोशनी है वो कम दिखाई देती है। अभी पर्दा बहुत मोटा था, रोशनी कम दिख रही है। पर्दा पतला हुआ तो रोशनी और ज़्यादा दिखने लगी, पर्दा और बारीक हुआ तो और ज़्यादा प्रकट दिखाई देने लगा। इसी तरह की स्थिति है। अभी इस ज्ञानावरणी कर्म के पांच तो मूल प्रकृतियां बतलाई है और वैसे ज्ञानावरणी कर्म के असंख्यात लोक प्रमाण भेद पड़ते हैं। कहां तक बताएं आपको, क्या क्या चर्चा करें, हैं ऐसा लगता है एक एक विषय को नहीं जानने देने के कारण एक एक तरह का ज्ञानावरणी कर्म है। असंख्यात लोक प्रमाण भेद कह दिए ज्ञानावरणी कर्म के।
इस तरह से समझाते हैं, कभी-कभी समझाते हुए कभी देखा होगा बाबूजी साहब, ज्ञानचंद जी साहब कोटा से, बोलो ऐसा सुना होगा आपने कि साहब ये पेन नहीं दिख रहा, ये रुमाल नहीं दिख रहा। ऐसा नहीं है देख नहीं पा रहे हैं, देखने की शक्ति भी है, देख भी रहा है, जान भी रहा है, ज्ञान का विषय भी कुछ ना कुछ बन रहा है, लेकिन पर्टिकुलर कोई एक वस्तु मेरे ज्ञान का विषय नहीं बन रही है। तो कहते हैं तत्संबंधी ज्ञानावरणी कर्म का उदय है। जैसे रुमाल है, समझना प्रकरण अपन ज्ञानावरण समझ रहे हैं थोड़ा सा। मुझे आठ कर्मों में आठ दिन नहीं लगाने हैं, आप चिंता नहीं करें, अभी सब जितने निपटेंगे तीन चार तो अभी पूरे कर ही देंगे, फिर कल पूरे कर देंगे सारे। क्या पे रुमाल आवरणी, रुमाल आवरणी, रुमाल का आवरण, रुमाल पर जिसका आवरण है, रुमाल आवरणी चक्षु इंद्रिय संबंधी मति ज्ञानावरण कर्म का उदय होने पर रुमाल नहीं दिखाई देता। ये रुमाल चक्षु इंद्रिय का विषय बना। सर्वार्थ सिद्धि में पूज्यपाद आचार्य ऐसा कहते हैं, ये रुमाल हमारे चक्षु इंद्रिय का विषय बना। क्षयोपशम समझाते हैं वो। तो कैसे बना कि रुमाल संबंधी, रुमाल को देखने के लिए रुमाल के बारे में रुमाल नामक मत चक्षु इंद्रिय संबंधी मति ज्ञानावरण कर्म का क्षयोपशम होने पर, क्या मति ज्ञानावरण कर्म का ऐसा क्षयोपशम होने पर ये चक्षु इंद्रिय का विषय बनता है। अब आप समझ लीजिए कैसा ज्ञानावरणी कर्म का उदय है। ये नहीं दिख रहा है, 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 दुनिया भर की कुछ बातें नहीं दिखाई दे रही है, हमारे को कुछ पता नहीं लग रहा है। ये रुमाल आवरणी नाम का ज्ञानावरणी कर्म का उदय है। जो चीज नहीं दिख रही है, बड़ी अलमारी के अंदर आपको कोई चीज तलाश रहे हो और उसी में रखी हुई है और अपने आपने अपने हाथ से रखी थी और दिख नहीं रही है, दिख नहीं रही है, दो मिनट हो गए, तीन मिनट हो गए, पांच मिनट हो गए, पंद्रह मिनट से खोपड़ी पचा रहे हो आप, दिख नहीं रही है हमारे को, तो वो उस वस्तु संबंधी ज्ञानावरणी मति ज्ञानावरण कर्म का उदय है और तीन मिनट बाद में मिल गई, तो उस संबंधी मति ज्ञानावरण कर्म का क्षयोपशम है। क्या परीक्षा मुख में सूत्र दिया, स्वावरण क्षयोपशम लक्षण योग्यता ही प्रतिनियतम अर्थम व्यवस्थापयति। क्या उमाकांत जी साहब आपने तो सब पढ़े हैं, परीक्षा मुख में सूत्र हैं, मूल सूत्र हैं हमारे बहुत सारे, सब विद्वान उन सबके पढ़े हुए हैं परीक्षा मुख सूत्र। तत्वार्थ सूत्र जैसा ग्रंथ है, न्याय का ग्रंथ है परीक्षा मुख। स्वावरण क्षयोपशम लक्षण योग्यता, स्वावरण क्षयोपशम लक्षण योग्यता, उस वस्तु, वीरेंद्र जी सही कह रहा हूं कि नहीं बोलो, ये कैसा कर्म है जो ये जो स्वावरण कर्म है, ये कर्म किस प्रकार का कर्म है? पिताजी साहब बोलो, कौ-, कौन से कर्म की बात कर रहा हूं? स्वावरण, जिस वस्तु की चर्चा चल रही है उसका आवरण। टेबल नहीं दिख रही है, टेबल मोटी मोटी चीजें तो खैर दिखती ही है, तो उनका क्षयोपशम होने पर वो विषय बनती है। जैसे देखिए, हमने अभी यहां आपसे बात करते समय कही, गाय देखी है आपने, बिल्ली देखी है, बंदर देखा बंदर? अब गाय, बिल्ली, बंदर, इन संबंधी मति ज्ञानावरण कर्म का क्षयोपशम आपके होने पर तुरंत आपके ज्ञान का विषय गाय, बिल्ली, बंदर बन गया। बोलो, बैठे हो आप अपने अपने घर में, और घर में बैठे हैं और गाय ज्ञान का विषय बन गई, बिल्ली ज्ञान का विषय बन गई, बंदर ज्ञान का विषय बन गई। ये कैसे बन गया ये? बोले ज्ञानावरणी कर्म का क्षयोपशम, सामने होती हुई चीज न दिखाई देवे, ये ज्ञानावरणी कर्म का उदय, और नहीं होते हुई चीज भी ज्ञान का विषय बन जाए, ये तत्संबंधी ज्ञानावरणी कर्म का क्षयोपशम। बड़ा विचित्र प्रकार का कर्म है ये ज्ञानावरणी कर्म, तो ये बड़ा खतरनाक है, याद की हुई चीजों को भुला देता है, अपने आप को अपने से परिचय नहीं कराता है, परिचय नहीं होने देता है, इस तरह का ये कर्म है। देखिए, पर्दा जैसे ढका हुआ हो, वह उस वस्तु का ज्ञान नहीं होने में कारण है। उसी प्रकार जब तक आत्मा के साथ ज्ञानावरण कर्म रूपी पर्दा हो, तब तक वह आत्मा को पदार्थ का सम्यक ज्ञान नहीं होने में कारण है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं ऐसा, कईयों के दिमाग में आ रही होगी ये चर्चा कि साहब चश्मे से कैसे दिखने लग जाता है। क्या चश्मे से नहीं दिख रहा है? दिखता तो आंख से ही है। हमें ऐसा लग रहा होगा कि चश्मे से दिखने लगा है, क्या ऐसा लगता है हमारे को? चश्मे से यदि दिखता हो तो फिर इसका मतलब ये हो गया, चश्मे से यदि दिख रहा है आपको तो फिर किसी को भी चश्मा लगा दो, फिर तो इस रुमाल के चश्मा लगा दो तो रुमाल को भी दिखना चाहिए। फिर यदि आप मुर्दे के लगा दो तो उसको भी दिखना चाहिए। आप यदि पेड़ के लगा दो तो उसे भी दिखना चाहिए। तो चश्मे से तो नहीं दिख रहा, तो देखने का काम तो आंखों का है। आप जानते हैं अंधे व्यक्ति को चश्मा लगाओ तो दिखता नहीं है। डॉक्टर कहता है आंख से देखने की ताकत तो हो तब तो काम चलेगा, तो चश्मे से नहीं आंख से देख रहा है। अब इसी तरह से आंख से नहीं देख रहा, आंख के पीछे ज्ञान है उससे देख रहा है। इनमें कई तरह के हेतु बनते हैं। अभी आप इस प्रकरण को थोड़ा सा गहराई से देखेंगे ना तो आपके समझ में आएगा। क्या समझ में आएगा आपके कि जैसे देखो मैं आपको कह रहा हूं, क्या थोड़ा सा एक सेकंड, मैं कुछ आपको क्या कह रहा हूं ध्यान देना। देखिए, इंद्रियों की चर्चा करते समय दो तरह की बातें बतलाई तत्वार्थ सूत्र में, एक द्रव्येंद्रियां और एक भावेंद्रियां। क्या
लब्ध उपयोग भावेंद्रम
तो अब ये द्रव्येंद्रिय और भावेंद्रियां बतलाई, ध्यान देना प्रकरण बहुत मार्मिक है। अभी थोड़ा सा प्रश्न आ गया है सामने, इसलिए थोड़ा सा मैं रुक गया यहां, नहीं तो मेरा तो भाव है चार कर्म आज पूरे हो जाएं, लेकिन फिर जो होंगे सो होंगे, कोई बात नहीं। सुनो, द्रव्येंद्रिय और भावेंद्रिय द्विविधानी ऐसा सूत्र दिया, और द्रव्येंद्रिय के बारे में कहा निर्वृत्ति उपकरणे द्रव्येंद्रियम, और भावेंद्रिय के बारे में कहा लब्धि उपयोगो भावेंद्रियम। लब्धि और उपयोग ये भावेंद्रिय का काम है। भावेंद्रिय तो ज्ञान की पर्याय है, भावेंद्रिय मतलब ज्ञान है, वो तो एक तरफ कर दो। अब ये जो है द्रव्येंद्रिय की बात करें तो निर्वृत्ति और उपकरण, क्या निर्वृत्ति कहते हैं प्रदेशों की संरचना और उपकरण कहते हैं इंस्ट्रूमेंट, ये सब द्रव्येंद्रियां हैं। फिर उसमें भी अभ्यंतर उपकरण और बहिरंग उपकरण, अभ्यंतर निर्वृत्ति और बहिरंग निर्वृत्ति, ये सब द्रव्येंद्रिय चार प्रकार की होगी। अभी बात कितनों को क्या समझ में आ रही होगी मुझे पता नहीं,
प्रकृति से परे है।
क्या कितनों के क्या बात समझ में आ रही होगी। सचिन जी ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा उपयोग एकाग्र करके। आलोक जी भाई साहब पता नहीं कितने लोग समझ पा रहे होंगे। देखिए चार स्टेप हो गए। एक स्टेप है, सिर्फ द्रव्येंद्रिय की बात कर रहा हूं क्योंकि आंख कान की चर्चा चल रही है ना, इसलिए द्रव्येंद्रियों की बात करता हूं। भावेंद्रिय तो ज्ञान के फैक्टर में चला गया, भावेंद्रिय तो हो गई आत्मा की बात, खैर उसको तो एक तरफ रख दो। अभी द्रव्येंद्रियों में निर्वृत्ति और उपकरण दो हिस्से कर दिए। क्या कहा? नहीं पा रहे हैं का मतलब नहीं समझा संतोष जी भाई साहब, नहीं समझ पा रहे हैं शायद ऐसा कहना चाह रहे हैं, समझाता हूं ध्यान दीजिए। निर्वृत्ति और उपकरण, अभी निर्वृत्ति दो तरह की, अभ्यंतर और बहिरंग। उपकरण दो तरह का, अभ्यंतर और बहिरंग। चार चीजें हो गई, बहि अंतरंग निर्वृत्ति, बहिरंग निर्वृत्ति, अंतरंग उपकरण और बहिरंग उपकरण।
अभी ये सारी द्रव्येंद्रियों की चर्चाएँ। अभी कह रहे हैं निर्वृत्ति क्या चीज है? निर्वृत्ति है पौद्गलिक संरचना। इनमें अभ्यंतर निर्वृत्ति कहां? प्रतिनियत, प्रतिनियत प्रदेशों का आकार अंदर में, आंख बिल्कुल अंदर चले जाओ, आंख के अंदर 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 वो है, उसी से जुड़े हुए अंदर में चक्षु इंद्रिय के सन्मुख पुद्गल परमाणुओं की आकार संरचना, ये तो अभ्यंतर निर्वृत्ति है। फिर ये निर्वृत्ति बराबर हो तो कह रहे हैं अब चाहिए उपकरण। तो उपकरण में जैसे आपकी आंख में जो काला और सफेदपन जो दिखाई दे रहा है, ये क्या, ये काला और सफेद जो दिखाई दे रहा है ना, ये दिखाई दे रहा है, ये है अभ्यंतर उपकरण। और ये जो आगे वाला है, जो पलके हैं, ये है बहिरंग उपकरण। अब समझना, बहिरंग उपकरण के खराब हो जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता यदि अभ्यंतर उपकरण बराबर काम कर रहा है तो। सब चीजें बराबर होनी चाहिए। जैसे कान है, ये जो शेप दिख रहा है आपको, इसे कान कहते हैं, कान पकड़ लिए साहब, कान पकड़ लिए, पकड़ लिया आपने, कान पकड़ लिया, अच्छा कान पकड़ लिए, ओहो अच्छा कान काट दो इसके। तो मैं ये कहता हूं कान काट दिए तब उस व्यक्ति को सुनाई देगा कि नहीं देगा, बताओ क्या बात कर रहे हो, क्यों नहीं सुनाई देगा? कान काट दिए तो भी सुनाई देगा कि हाँ बिल्कुल सुनाई देगा, don't worry. क्यों? क्योंकि ये बहिरंग उपकरण है, अभ्यंतर उपकरण है, अंदर पर्दा, कान का पर्दा। बोले बहिरंग उपकरण तो बराबर है, अब अंदर जो पर्दा है वो अभ्यंतर उपकरण था, क्या वो जो अभ्यंतर उपकरण है वो यदि गड़बड़ हो गया तो फिर नहीं सुनाई देगा, माने पर्दा खराब हो गया तो नहीं सुनाई देगा। अभी थोड़ा कठिन तो लग रहा होगा, मैं समझ सकता हूं, बात तो बराबर है, लेकिन इन उपकरणों में जब तक बराबर नहीं हो तब भी नहीं दिखाई देता है, ऐसा कहना चाहता हूं। कारण तो कर्म का उदय है, छोड़ो प्रकरण, माने कर्म कारण तो कर्म का उदय है, अंतरंग कारण तो, लेकिन यदि आंखें बराबर नहीं हो, फिर आंख के अंदर, ये आंख जो दिखाई दे रही है ना, इसके अंदर का जो पार्ट है, आंतरिक संरचना, सफेद काले के अंदर की संरचना, वो निर्वृत्ति कहलाती है। ऑपरेशन करके क्या करते हैं, उपकरण में तो ऑपरेशन कर सकते हैं, निर्वृत्ति में ऑपरेशन क्या करेंगे मतलब?
तो ऑपरेशन करके ये जो यहाँ गड़बड़ थी, इस गड़बड़ को हटा दिया तो आंखों से दिखाई देने लग गया। चश्मा क्या काम करता है? चश्मे में कुछ इस प्रकार की सामर्थ्य होती है जो उसको इनलार्ज करके दिखा देता है। क्या वो उसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता है। अभी बड़ा हो गया तो देखने लग जाता है। तो ये सब अलग-अलग तरह की बातें हैं, लेकिन भाई ये सब परतंत्रता है। ये मति ज्ञान और श्रुत ज्ञानावरण कर्म की, मति ज्ञानावरण श्रुत ज्ञानावरण कर्म के उदयजन्य मति और श्रुत ज्ञान की परतंत्रता है। हमारे ज्ञान की स्थिति इसी प्रकार की है। आंख के सामने कुछ आ जाए तो नहीं देख पाता है, कुछ का कुछ दिखाई देता है। हैं, टोडरमल जी ने कहा आंख के आगे फूला आदि कुछ आ जाए तो नहीं दिखाई देता है, धूल के कण आ जाएं तो नहीं दिखाई देता है, किसी तरह की कोई विकृति आ जाए तो नहीं दिखाई देता है, नंबर उतर जाता है चश्मे का तो नहीं दिखाई देता है। कितनी तरह की बातें हैं। अंधकार के परमाणु आ जाएं तो नहीं दिखाई देता है, अधिक दूर हो तो नहीं दिखता है, ज्यादा पास में हो तो नहीं दिखाई देता है। चक्षु इंद्रिय को न्याय शास्त्रों में अप्राप्यकारी कहकर के पुकारा है। चार इंद्रियां तो प्राप्यकारी है और चक्षु इंद्रिय को अप्राप्यकारी कहा गया है। क्या माने चार इंद्रियां स्पर्शन, रसना, घ्राण और कर्ण, ये चार इंद्रियां तो प्राप्यकारी का अर्थ यह है टच हुए बिना ज्ञान नहीं करती।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं
मातोश्री पतासी देवी,
श्री प्रदीप जी चौधरी, श्रीमती कुसुम जी चौधरी, श्री तिलक जी, श्रीमती श्वेता, श्री अरिहंत जी, श्रीमती दिव्या, अस्मि, उपशम, क्षायिक, श्रद्धान, सहज एवं समस्त चौधरी परिवार, किशनगढ़, राजस्थान।
डॉक्टर संजीव कुमार जी गोधा के प्रवचन प्रसारण का लाभ प्राप्त कर ज्ञानदान में सहभागी बने। एक दिन की 9000 अथवा 3000 के तीन प्रायोजक मिलकर भी ज्ञानदान स्वरूप प्रदान करने पर लाखों लोगों द्वारा प्रवचन सुना जाता है। अर्थात एक रुपए की अल्प राशि में दस भाई बहन प्रवचन का लाभ लेते हैं और प्रायोजक परिवार का उस दिन प्रवचन के आरंभ व अंत में रंगीन चित्र व सभी के नाम का उल्लेख किया जाता है।